आईए देखते हैं अगली खबर रीवा से जिला के विश्विद्धाले थाना छेत्र से लड़की के साथ मार पीट करने का वीडियो सामने वाइरल हो रहा है वाइरल वीडियो में स्कूटी स्तवार युवक लड़की को एक के बाद एक चार थपड मारते हुए दिखाई दे रहा है मार पीट का वीडियो शोशल मीडियर में वाइरल हुआ वाइरल हो रहा वीडियो बीते दिन युवक के साथ निर्वस्तर कर मारपीट के मामले का बताया जा रहा है पुलिस के मुताबिक लड़के के साथ लड़की के परिजनों ने घूमते हुए देख लिया था जानकारी लगने पर लड़की के चाचा ने उसे अचानक रास्ते में देख लिया जिसके बाद उसके साथ चौराहे में मारपीट करना शुरू कर दी फिलहाल पुलिस ने इस पूरे मामले में पाच लोगों खिलाफ मामला पंजी वर्दकर चार लोगों को गिरफतार भी कर लिया है अभी एक की तलाश जारी है दरसल लड़की के साथ मारपीट करने वाला युवक लड़की का रिष्चे में चाचा लगता है लड़के के साथ घूमने की जानकारी मिलने के बाद लड़की के चाचा ने उस लड़की को अचानक रास्ते में देख लिया जिसके बाद उसके साथ मारपीट करना शुरू कर दी मार पीट करने का वीडियो भीड में खड़े किसी एक यूबक ने अपने मुबाइल के कैमरे में कैद कर लिया था और चौराहे में हो रहे इस मार पीट करने का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया में वाइरल कर दिया था मामले को लेकर जिले के अतरिक्ट पुलिस अधीक शक अनिलसोन करका कहना है कि प्रारंभीक पूश्टाच में जो जानकारी निकल के सामने आई है उससे साफ हुआ है कि चाचा को लड़की के बारे में कुछ जानकारिया मिली थी इसके बाद गुस्से में आकर चाचा ने अपनी भती जी के साथ चौराहे में मार पीट की दोनों ही घटना करम को लेकर विश्विद्याले थाना पुलिस ने मामला पंजी बद किया है और फिलहाल अभी चार आलोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है बाकी की तलाश जारी है